हलो और वेलकम इन मैं चैनल सोनम्स लाइफस्टाइल तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको गुड़हल के फूल के फायदे के बारे में बताने वाली हूँ तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं इस चैनल पर हल्थ रिलेटेड और भी बहुत से अच्छे अच्छे वीडियोज को लेकर आती हूँ तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं गुड़हल या जवा कुसुम का फूल जिसे हम अंग्रेजी में हिबसकस और चाइना रोस बोलते हैं एक समानने सा फूल है जिसे आपने अपने आस पास जरूर देखा होगा गुड़हल के फूल बहुत से रंगों में पाये जाते हैं जैसे की लाल, गुलाबी, सफेद, पीला, आदी यह फूल जितना दिखने में सुन्दर लगता है उतना आपके स्वासलाब के खजानों से भरा बड़ा है गुड़हल का फूल का उपियोग पूजा में भी बहुत किया जाता है पर लोग इसके हेल्थ बेनिफिट से अंजान होते हैं हमारे भारत देश में गुड़हल का फूल बहुत प्रचली थे शायद ही ऐसा कोई इंसान होगा जो इस फूल से अंजान हो धार्मिक द्रिस्टी से या सेहत द्रिस्टी से यह बहुत लाबकारी फूल है गुड़हल का फूल काल्शियम, फाइवर, आइरन और विटामिन सी का अच्छा सोर्स है जो हमारे शरीर के लिए आवशक पोशक्तत्व है तो चलिए गुड़हल के फूल के फाइदों के बारे में जानते हैं अगर मधुमेह के रोगी हैं तो यह फूल आपके लिए वर्दान से कम नहीं है इसके लिए आप गुड़हल के फूल के 15 से 20 पत्तों का सेवन नियमित रूप से करें आपको काफी फाइदा मिलेगा गुड़हल के फूल में एंटि आक्सिडेंट पाया जाता है जो आपके बैड कॉलिस्ट्रॉल को कम करने के साथ साथ ब्लर प्रशर को भी बैलन्स रखता है इसके लिए गुड़हल के फूल को पानी में उबाल कर और चान कर आप पी सकते हैं साथी यदि आपके मुह में छाले हो गए हैं तो आप गुड़हल के 3-4 पत्तियों को साफ करके उसे चबा सकते हैं इससे आपको काफी राहत मिलेगी और आपके चाले जल्दी ही ठीक हो जाएंगे इसके अलावा यदि आप सर्दी खासी से पीड़ित हैं तो गुड़हल से बने चाय का प्रयोग कर सकते हैं गुड़हल में विटामन C भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो सर्दी जुकाम और खासी को दूर करने में बहुत लावकारी है गुड़हल का फूल खुजली, सूजन और जलन में भी बहुत लाव ब्रद है यदि शेरीर के किसी हिस्से में सूजन या खुजली हो गई है तो इसके लिए गुड़हल के फूल के पत्तियों को बारिक पेस्ट बनाकर अपने अफेक्टेड एरिया पर जो की सूजन और जलन वाला हिस्सा है उस पर अपलाई कर सकते हैं आपको बहुत आराम मिलेगा गुड़हल के फूल में बहुत से ऐसे पोशक्तत्व पाये जाते हैं इसलिए इसका इस्तमाल बहुत से दवाईयों में भी किया जाता है और यह एक तरह से आयुर्वेदिक औशधी भी है एनिमिया यानि की शरीर में खून की कमी और गुड़हल में आईरन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है तो यदि आप एनिमिया जैसे रोग से पिड़ित हैं तो आप गुड़हल के फूल की ताजा कलियों को सुखा कर इसका पाउडर बना ले और प्रती दिन सुबह शाम, आधा चमच, गरम पानी या गरम दूद के साथ सेवन करें इससे आपके शरीर में खून की कमी जल्दी ही पूरी हो जाएगी और एक महिने में ही आपको काफी पर्क दिखेगा गुड़हल के फूल में बहुत से पोशक तत्व पाये जाते हैं जो आपके शरीर के इम् पिलाओं को मासिक धर्म से जुड़ी समस्या है, मासिक धर्म सही समय पर नहीं आता है तो इसके लिए आप गुड़हल की पत्तियों की चाय को हरबल्टी के रूप में पी सकते हैं इससे आपको काफी राहत मिलेगी आपका मासिक धर्म खुल के आएगा और आपको काफी फ् प्रक महसूस होगा गुड़हल के फूल आपके मेमरी पावर को बढ़ाने में भी अहम भूमी का निभाते हैं इसके लिए आप गुड़हल की आठ से दस फूल या आठ से दस पत्या लें और साफ करके सुखा लें और बारिक पाउडर बना लें और नियमित रुप से सुब आपके यादाश को तेज करता है और मेमरी पावर को इंक्रीज करता है गुड़हल के पत्ती से बने चाय के सेवन से किड्निय स्टोन की प्रॉब्लम भी दूर होती है गुड़हल के फूल में विटामिन सी, मिनरल्स और अंटी आक्सिडेंट पाया जाता है और पॉस्टिक आप गुड़हल से बने चाय का उप्योग भी कर सकते हैं अगर आपको बाल जड़ने की समस्या है क्योंकि बाल जड़ने की समस्या आजकल सभी की समस्या बन गई है और इस समस्या से निजात दिलाने में गुड़हल आपकी बहुत मदद कर सकता है इसके फूल से केश तेल भी तैयार किया जाता है, यह ना सिर्फ आपके बालों का जढ़ना रोकते हैं, बलकि आपके बालों को मजबूत, हेल्दियर, शाइनियर और सिल्की भी बनाते हैं, इसके लिए आप गुड़हल के 8 से 10 फूल लें और अच्छे से पीस कर अपने स्काल्प पर लगाएं, और धो लें, आप फूल के जगह पत्तियों के पेस्ट का भी उप्योग कर सकते हैं, या आप फूल को पानी में उबाल कर उस पानी से अपने बालों को भी धो सकते हैं, इसके उप्योग से आपके बालों की अच्छी ग्रोथ होगी और यह अंदर से स्ट्रॉंग बनेंगे, और यह आपके skin related problems जैसे की दाग, धब्बे, pimples, wrinkles, pigmentation, dryness, acne, sunburn आदी को दूर करता है और आपके चेहरे को जवान, healthy और glowing बनाता है। प्रयोग से आपको काफी freshness और अपने चेहरे पे काफी अच्छा महसूस होगा, आपका चेहरे काफी glowing और healthy बनेगा। तो दोस्तों जितनी भी चीजे हैं जिसे की हमें लाब पहुँचता है, अगर हम उसका सही ढग से इस्तमाल नहीं करते हैं, तो वह हमारे लिए नुकसान दायक भी हो जाता है, तो गुड़हल के फूल का इस्तमाल करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, जैसे की गुड़हल के फूल का इस्तमाल सिमित और उचित मात्रा में ही करना चाहिए, गुड़हल के फूल का इस्तमाल अधिक मात्रा में ब और प्रेगनेंसी के दौरान यानि कि गर्भवस्था के दौरान और इस्तन पान कराने वाली महिलाओं को भी गुढ़ल के फूल का इस्तमाल नहीं करना चाहिए तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए आप सभी भूल जाते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबे